दोस्तों, हमारे देश की मोदी सरकार लगातार ये कहती आई है कि चीन से अब कोई रिश्ता नहीं रखना है, चीन से अब कोई नाता नहीं रखना है। देखिए, चीन ने बीते दिनों या बीते साल में किस तरीके से भारत की सीमाओं को हड़पने की कोशिश की है, किस तरह से हमला किया है हमारे जवानों पर, ये सबने देखा है और वो खबरें किसी से छिपी नहीं है दोस्तों। लेकिन बावजूद इसके अगर हमारे देश की मोदी सरकार से जुड़ी एक खबर सामने आती है कि पिछले दिनों हमारा और चीन का जो व्यापार है वो बढ़ चुका है और चीन ने हमसे व्यापार जो है वो कम कर दिया है, ये खबर तो चौंकाने वाली थी ही। अब एक और खबर सामने आई है दोस्तों, हिंडनबर्ग रिसर्च का जिक्र तो इस वक्त हो ही रहा है, उसकी चर्चा आप लोग भी देख रहे होंगे, सुन रहे होंगे। अब हिंडनबर्ग रिसर्च फर्म की जो रिपोर्ट सामने आई उससे चीन का क्या कनेक्शन है? असल में उस रिपोर्ट से चीन का कनेक्शन नहीं है, बल्कि हिंडनबर्ग रिसर्च रिपोर्ट में दोस्तों जिस तरह से अडानी जी पर आरोप लगाए गए हैं, अब उसमें एक चाइनीज एंगल आ गया है। और ये चाइनीज एंगल क्या है, क्या आरोप लगा है, क्या नया एंगल सामने आया है, इस वीडियो में आपको बताएंगे। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है जयंती झा और आप देख रहे हैं The Nation. दोस्तों, हिंडनबर्ग रिसर्च रिपोर्ट आ, सामने आने के बाद लगातार अडानी समूह को नुकसान हो रहा है, उनके ऊपर सवालों की कतार जो है वो लग चुकी है, लगातार उनसे सवाल पूछे जा रहे हैं। ऐसे में एक और नया सवाल अब खड़ा हो रहा है और ये जो सवाल है ये दूर तक पूछा जाएगा, निश्चित तौर पर लिखवा कर ले लीजिए, क्योंकि हमारे देश की सरकार जो कि ये कहती है कि चीन से व्यापार करना बंद कर देंगे, चीन से कोई रिश्ता नहीं रखेंगे, हमारे सैनिकों को चीन ने तकरीबन देखिए हमला किया हमारे सैनिकों पर और उसके बाद से ही चाइनीज ऐप्स को बॉयकॉट करने का ट्रेंड चला, चाइनीज सामानों को बॉयकॉट करने का ट्रेंड चला, बावजूद इसके व्यापार बढ़ता है। लेकिन अब एक और चौंकाने वाली खबर कि अडानी जी की कंपनीज जो है दोस्तों उसमें भी चाइना का लिंक है। इस वक्त आपकी स्क्रीन पर एक खबर मैं आपको दिखा रही हूं, ये खबर सीधे तौर पर उस लिंक के बारे में एकदम व्याख्या करते हुए बताती है दोस्तों कि अमेरिकी शॉर्ट सेलर कंपनी हिंडनबर्ग की रिसर्च रिपोर्ट में नया एंगल सामने आया और ये जो एंगल है ये चाइनीज एंगल से जुड़ा हुआ एंगल है। देखिए, चाइनीज एंगल जोड़ा गया है। हिंडनबर्ग ने पॉइंट आउट करते हुए कहा है कि अडानी समूह ने अभी भी ऐसे कई सवाल है जिनका जवाब अभी तक नहीं दिया है। देखिए, अडानी समूह ने हिंडनबर्ग रिसर्च की रिपोर्ट पर चार सौ तेरह पन्नों का जवाब दिया, लेकिन उन 413 पन्नों के जवाब में 88 सवाल पूछे गए थे और हिंडनबर्ग ने कहा कि आपने ज्यादातर सवालों का जवाब ही नहीं दिया। उन सवालों में चाइना से जुड़े इस लिंक का भी सवाल था दोस्तों, और वो क्या सवाल था देखिए आपको बता देते हैं। हिंडनबर्ग ने ये खुद कहा है कि चीनी नागरिक चांग चुंग लिंग के साथ अपने संबंधों को स्पष्ट करने का प्रयास अडानी ने नहीं किया, जबकि उनसे ये सवाल पूछा गया था। देखिए, साफ सीधे तौर पर ये रिपोर्ट कहती है कि हिंडनबर्ग ने इसे चाइनीज एंगल से जोड़ा है। हिंडनबर्ग ने पॉइंट आउट पॉइंट आउट करते हुए कहा है कि अडानी समूह ने अभी भी कई सवालों के जवाब नहीं दिए हैं। रिसर्च फर्म ने कहा कि चांग चुंग लिंग के साथ उनके संबंध क्या हैं, या फिर विनोद अडानी का नाम भी यहाँ पर सामने आ रहा है कि विनोद अडानी के साथ आपके संबंध क्या है, इस पर आपने अभी तक कोई जवाब नहीं दिया है, तो इसका जवाब कब देंगे। साथ ही रिसर्च कंपनी ने उस आरोप को भी खारिज कर दिया है दोस्तों, जिस आरोप में अडानी ग्रुप ने हिंडनबर्ग की इस रिपोर्ट को कहीं ना कहीं सुनियोजित हमला बताया है, वो भी भारत पर, तो इसको नकार दिया है हिंडनबर्ग रिपोर्ट ने। लेकिन फिलहाल अगर इस चाइनीज कनेक्शन की बात की जाए तो आखिर ये चाइनीज कनेक्शन क्या है, ये आपको एकदम संक्षेप में बताते हैं। देखिए, हिंडनबर्ग के ताजा बयान के मुताबिक चांगचुंग लिंग उर्फ लिंगो चांग द्वारा संचालित कंपनी है गुदामी इंटरनेशनल। इसका जो कनेक्शन है ये अगस्ता वेस्टलैंड स्कैंडल से था दोस्तों। अगस्ता वेस्टलैंड स्कैंडल क्या है? देखिए, अगस्ता वेस्टलैंड स्कैंडल काफी चर्चा चर्चित स्कैंडल रहा है और ये जो स्कैंडल है ये हेलीकॉप्टर की खरीद में भ्रष्टाचार से जुड़ा हुआ स्कैंडल है, जिसकी चर्चा बहुत ज्यादा हुई थी। उस पूरे स्कैंडल में इस कंपनी का नाम आया था जो कि चांगचुंग लिंग की कंपनी है दोस्तों, गुदामी इंटरनेशनल। अब इस कंपनी से अडानी समूह का क्या लेना देना है ये आपको बता देते हैं। देखिए, हिंडनबर्ग के मुताबिक चांगचुंग लिंग का बेटा है अडानी ग्रुप के पीएमसी प्रोजेक्ट में सबसे बड़ा कॉन्ट्रैक्टर। अब ऐसा बताया जा रहा है कि शायद वो पहले था, अब नहीं है, लेकिन हिंडनबर्ग ने अपनी रिपोर्ट में कहा है कि 2002 में अडानी एक्सपोर्ट्स, जो कि अब अडानी एंटरप्राइज बन चुका है, उसने ये खुलासा किया था खुद कि गुदामी इंटरनेशनल एक रिलेटेड पार्टी थी। ऐसे में संभावना ये भी है कि यूनिट जो है वो अडानी ग्लोबल के साथ डायरेक्टर और शेयर होल्डर्स शेयर करती है। यानी ये जो कंपनी है जिसका सीधे तौर पर इतने बड़े भ्रष्टाचार से, स्कैंडल से लेना देना है, वो कंपनी हिस्सेदार है अडानी समूह में दोस्तों, ये साफ तौर पर नजर आ रहा है। और ये चाइनीज कनेक्शन साफ सीधे तौर पर नजर आ रहा है, जो आपको मैं समझाने की कोशिश कर रही हूं। देखिए, अगर इस पूरी हेराफेरी की बात की जाए तो अडानी एंटरप्राइज और अडानी पावर से कैश की हेराफेरी की गई। हिंडनबर्ग ने अपनी रिपोर्ट में कहा कि चांगचुंग लिंग का नाम जो है रेवेन्यू इंटेलिजेंस निदेशालय की 2014 की जो रिपोर्ट सामने आई थी उसमें सामने आया था, इनका सीधे सीधे तौर पर लिंक सामने आया था। और ऐसे स्कैम की इसमें जानकारी दी गई थी, आरोप लगाया गया था कि अडानी ग्रुप ने अपनी लिस्टेड कंपनियां अडानी एंटरप्राइज और अडानी पावर से कैश की हेराफेरी की है। डीआरआई जांच रिकॉर्ड के मुताबिक गौतम अडानी ने Electrogen infra holding private limited के निदेशक के रूप में काम किया, यानी डायरेक्टर के रूप में काम किया। जिस दिन उन्होंने डायरेक्टर के पद से इस्तीफा दिया उस दिन विनोद अडानी ने उनके इस्तीफे को संभाला। तो इसीलिए चांगचुंग लिंग जो कि एक गोदामी इंटरनेशनल कंपनी जो है उनके निदेशक के तौर पर माने जाते हैं, वो कंपनी का कनेक्शन चाइना से है, एक तो उसका लिंक और दूसरा विनोद अडानी, क्योंकि जिन कंपनियों से इस्तीफा दिया अडानी साहब ने, यानी गौतम अडानी ने जिन कंपनी से इस्तीफा दिया, उनके इस्तीफा देने के बाद तुरंत विनोद अडानी जो है वो उस, उस कंपनी का टेक ओवर कर लेते हैं और उस कंपनी में वो मुख्य तौर पर उसका उसका पूरी कमान जो है वो संभाल लेते हैं। तो सबसे बड़ी बात है कि कई आपराधिक जांच में गोदामी डायरेक्टर शेयर होल्डर्स चांगचुंग लिंग को डीआरआई ने अडानी ग्रुप की कंपनियों का डायरेक्टर भी बताया है। अब समझिए इस बात को कितना गंभीर मामला है। डायरेक्टर रह चुके हैं, चाइना वालों को डायरेक्टर रख रहे हैं अपनी कंपनी में, समूह में। दोस्तों इससे बड़ा गंभीर आ, मसला क्या हो सकता है या मामला क्या हो सकता है, आप इस बात को समझने की कोशिश कीजिए। देखिए, हिंडनबर्ग ने अपनी रिपोर्ट में लिखा है कि चांगचुंग लिंग का अडानी समूह के साथ गहरा रिश्ता और जुड़ाव है। तो फिर अभी तक अडानी ग्रुप की तरफ से इस चाइनीज कनेक्शन को लेकर कोई भी रिप्लाई या कोई भी प्रतिक्रिया, किसी तरीके का कोई रिएक्शन कुछ सामने नहीं आया है। ऐसे में और ज्यादा सवालों की कतार जो है वो बढ़ती चली जा रही है और ज्यादा संदेह पैदा हो रहा है कि जितने भी आरोप लगाए गए हैं उन आरोपों को कैसे नकार दिया अडानी ग्रुप ने, और अब तो चाइनीज कनेक्शन भी सामने आ रहा है। तो एक एक करके हिंडनबर्ग उन तमाम सवालों का जिक्र कर रहा है जो कि अडानी ग्रुप से पूछे गए और अडानी जी ने या उनके समूह की तरफ से उन सवालों का जवाब नहीं दिया गया दोस्तों, जिसमें चाइनीज कनेक्शन से जुड़ा ये सवाल भी बरकरार है। सवाल बहुत गंभीर है क्योंकि आप अच्छे तरीके से जानते हैं चाइना और भारत का सीमा विवाद क्या चल रहा है, किस किस जगह पर चाइना जो है हमारी जमीनें हड़प रहा है, किस तरह से खुफिया तरीके से वो भारत में घुसपैठ कर रहा है, घुसपैठ अभी तक करता आया है। ये हमारे देश के जवानों से बेहतर शायद कोई नहीं समझ पाएगा। हमारे देश के रक्षा मंत्री जी बहुत इस बात पर ध्यान केंद्रित करते हैं और उनकी तरफ से कहा जाता है कि चाइना के हमारे आगे एक नहीं चलेगी, बेशक एक नहीं चलेगी, लेकिन उसको जब लाल आंख दिखाई जाएगी, छप्पन इंच का सीना दिखाया जाएगा, तभी तो नहीं चलेगी। आपने तो सब कुछ इस वक्त गुप्त कर रखा है, छुपा कर रखा है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी का ब्रह्मास्त्र किधर है, वो तो कहीं नहीं नजर आता है, ना लाल आंख दिखा रहे हैं, ना छप्पन इंच का सीना दिखा रहे हैं। इसीलिए सवाल ये बरकरार है इस वक्त कि एक तो हमारे देश के पंतप्रधान नरेंद्र मोदी जी ने अपने कार्यकाल में चाइना से व्यापार बढ़ा दिया। अब छोटे-छोटे अपने जितने भी समर्थक हैं इनके, दो रुपल्ली जो गैंग है, उनको बोल दिया कि तुम जाकर ट्वीट करो और ट्वीट का तुमको दो रुपया मिलेगा। ट्वीट करोगे समर्थन में ट्वीट करो कि हमारे देश के भारत की मोदी सरकार जो है वो तो चाइना का बॉयकॉट कर रही है, हमें भी चाइना का बॉयकॉट करना चाहिए, चाइना से जुड़ी तमाम चीजों का बॉयकॉट करना चाहिए। लेकिन वो व्यापार बढ़ा रहे हैं और उनके जो परम मित्र हैं वो तो बाकायदा डायरेक्टर रख रहे हैं अपने समूह में एक चाइना के व्यक्ति को, तो फिर सवाल तो इनसे पूछे जाएंगे। और अगर ये रिपोर्ट वाकई सच है दोस्तों, जैसा हमने आपको बाकायदा कौन सी रिपोर्ट है, किस संस्था की रिपोर्ट है, ये हमने आपको दिखाई, हिंदुस्तान की रिपोर्ट है, अमर उजाला ने भी ये खबर छापी है, जो एक एक करके आपकी स्क्रीन पर भी मैं आपको दिखा रही हूं। तो आप इस बात से समझ पा रहे होंगे कि ये जो खबर है ये तथ्य के साथ हमने आपको दिखाई है, कुछ भी इसमें झूठ नहीं है। आगे आने वाले समय में ये जो पूरी रिपोर्ट है, इस रिपोर्ट से जुड़े तो सवाल देखिए उठेंगे ही, लेकिन सवाल जो है हिंडनबर्ग अब बहुत ज्यादा पूछने वाला है, क्योंकि हिंडनबर्ग ने जैसा कहा कि अट्ठासी सवाल पूछे थे और उसमें से एक सवाल ये भी था जिसका जवाब पूरी तरीके से नहीं दिया गया। तो फिर आगे आने वाले समय में ऐसे और, ऐसे और कौन-कौन से सवाल हैं जिसका जवाब अडानी समूह ने नहीं दिया है, ये देखना लाजमी हो जाएगा दोस्तों, क्योंकि हिंडनबर्ग इसका खुलासा जल्द ही कर सकता है। बहरहाल इस खबर पर आपकी राय क्या है कमेंट करके जरूर बताइएगा। वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। फिर मुलाकात होगी आपसे किसी ऐसी ही खबर के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।